हर हर महादेव। ये जो हाल ही में हमारे 40 CRPF के जवान मारे गए, उससे मेरा दिल बहुत ही दुख हुआ और मुझे बहुत, मेरे को एक अंदर से पीड़ा हुई और उस पीड़ा से बचने के लिए मैंने उस वक्त गीता पढ़ी। और जब मन मातृभूमि की रक्षा कर रहे जवानों के लिए सोच रहा हो और मातृभूमि के बारे में सोच रहा हो तो देशभक्ति से ओतप्रोत होता है। और हम ये सोचते हैं आखिर कब तक, क्योंकि पाकिस्तान तो कुत्ते की वो टेढ़ी पूंछ है जो कभी सीधी नहीं हो सकती। ये वो सुअर है जो नाली में ही रहता है और नाली में ही मरता है। इसके लिए सेना सीधे सीधे से लड़े ये विकल्प नहीं है। इसको इसकी भाषा में जवान दे, जवाब जवाब देना वो विकल्प है। जब सारे अधर्म, अधर्मी एक हो जाते हैं और एकमात्र विकल्प बचता है युद्ध, प्रहार, शत्रु को निश्तो नाबूद मिटा देने का। इस तरह से उनको बोटियां देकर उनको जीवित रख के क्या फ़ायदा। तो जब आपको पता है वो सामने की लड़ाई आर पार की नहीं लड़ेंगे तो हमें उनसे बदला लेना चाहिए और उन पे टूट पड़ना चाहिए। तो इस भावना से ओतप्रोत जब मेरा मन था तो मैंने उस भावना को व्यक्त करने के लिए उसे लिखा, तो वो रचना में बन गई। तो मुझे लगा, मुझे कई लोगों ने कहा कि ये रचना को आप वीडियो बना के दीजिए और ताकि कुछ लोगों को देशभक्ति के लिए प्रेरणा मिले। तो ये मेरी कविता आपके समक्ष है। अगर कोई गलती हो तो क्षमा कीजिएगा। आपकी तरह मैं भी देश को बहुत प्यार करती हूँ। युद्ध बिगुल अब बजाओ, रणचंडी जाग उठी है। युद्ध बिगुल अब बजाओ, रणचंडी जाग उठी है। मातृभूमि के शीश ना झुकाओ, मातृभूमि के शीश ना झुकाओ, उठो प्रहार करो, उठो प्रहार करो। नपुंसकता नहीं पुरुषार्थ दिखाओ, शत्रु पे टूट पड़ो। नपुंसकता नहीं पुरुषार्थ दिखाओ, शत्रु पर टूट पड़ो। हे पार्थ आगे बढ़ो, हे पार्थ आगे बढ़ो, शीश काटो, रक्त से माँ भारती के केशों को धो दो। हे पार्थ आगे बढ़ो, शत्रु के शीश काटो और माँ भारती के केशों को धो दो। तभी सैनिकों का बलिदान व्यर्थ ना जाएगा, तभी सैनिकों का बलिदान व्यर्थ ना जाएगा। याद रहे एक भी शत्रु बच ना पाए, याद रहे एक भी शत्रु बच ना पाए, वरना मातृभूमि के लालों का बलिदान अधूरा रह जाएगा, वरना मातृभूमि के लालों का बलिदान अधूरा रह जाएगा। शीश मत झुकने देना तुम, शीश मत झुकने देना तुम, भले ही वीर गति आए, भले ही लड़ते लड़ते वीर गति आए। सैनिक का सम्मान बड़ा है, सैनिक का सम्मान बड़ा है, और माँ भारती की लाज बचानी है, और माँ भारती की लाज बचानी है। शत्रु को शत्रु के आंगन में उजाड़, शत्रु को शत्रु के आंगन में उजाड़, उसका अस्तित्व मिटाना है। जो मृत हो गए हमारे सैनिक, जो मृत हो गए हमारे सैनिक, शत्रु के कायर प्रहार से, शत्रु के कायर प्रहार से उस शत्रु को उसकी दानवता के लिए उसके घर में घुस उसकी असलियत बतलानी है। उस शत्रु को उसकी दानवता के लिए उसके घर में घुस उसकी असलियत बतलानी है। शीश मत झुकने देना तुम माँ भारती का, शीश मत झुकने देना तुम माँ भारती का। उठो लड़ो युद्ध करो, उठो लड़ो युद्ध करो। रणचंडी जाग उठी है, रणचंडी जाग उठी है। इसी संदेश के साथ मैं प्राची अधिकारी अब भार, भारत की सरकार से ये अनुरोध करती हूँ, जितना शीघ्र हो सके, चाहे हमें कुछ भी परिणाम भुगतने पड़े, हमारा एकमात्र विकल्प होना चाहिए युद्ध, इसके अलावा कुछ नहीं। आखिर कब तक हम अपने सैनिकों की शहादत का मातम मनाते रहेंगे? कब तक हम कहते रहेंगे हमारा सैनिक मारा गया? मरना कोई सम्मान की बात नहीं होती। लड़ते लड़ते अगर सैनिक मरे तो उसे वीर गति कहते हैं। अगर ऐसी फोकट में हमारे सैनिक मरने लग गए तो ये हमारे माँ भारती रोएगी। अगर कोई लाल लड़ते लड़ते मरता है तो माँ फक्र से सीना उठाती है। लोग उसके बलिदान को कहते हैं कि वो लड़ते लड़ते वीर गति प्राप्त हुई है। लेकिन हम मरने के लिए बिना लड़े मरे, ये ये बात नहीं, ये बात नहीं, ये बात गलत है। और ये पाकिस्तान जो है, ये कठमुल्ले, ये जिहादी, इनको अब बताना है कि तुम जो पांच बार झुक झुक के दुनिया का जो ताबूत, जो मौत का ताबूत बना रहे हो, अब बस करो, अस्तित्व मिटा दिया जाएगा। वो दिन दूर नहीं जब लोग इनको चुन चुन के मारेंगे। और पूरी दुनिया को मैं बताऊंगी, मैं बताऊंगी अपने वीडियोस के माध्यम से कि ये जो नपुंसक पाकिस्तानी हैं, ये हिजड़े अफीम खाकर सेना पे कैसे बॉम्ब पहनकर आते हैं और मरने के लिए क्या मिलता है इनको, बहत्तर जो हूरे हैं उनके पास जाना होता है। अरे तुम्हें जाना है तो अपनी माँ के पास जाओ, अपनी बहन के पास जाओ, उनको मारो, अपने घर की छोटी बहनों का रेप करो जो तुम, तुम तुम्हारे को आदत है करने की। हमारे सैनिकों को अगर तुम इस तरह से उकसाओगे और हमारे देश के खून को इस तरह से खौलाओगे, तुमको काट दिया जाएगा सालो, तुमको काट दिया जाएगा। हिजड़े हो तुम, तुम्हारे देश की सेना नहीं है। वो जो सलवार सूट पहन के घूमते हैं, पठान सूट पहन के, वो हिजड़े हैं, ठीक है। सैनिक होता वर्दी में और लड़ते लड़ते उसे मरता भी है तो उसे सम्मान मिलता है। यहाँ लोग रोते हैं, तुम्हारी तो डेड बॉडीज भी, तुम्हारे तो जो तुम मरते हो तुम्हारी डेड बॉडीज को भी क्लेम नहीं करते। ये हैसियत है तुम्हारी। किसके लिए लड़ रहे हो तुम? पाकिस्तान, पाकिस्तान के लिए? साले खाते यहाँ पर, ये जो हिजड़े यहाँ पर जेएनयू वगैरह में पढ़ के और ये दूसरी यूनिवर्सिटी में पढ़ के हमारे देश का खा के, हमारे टैक्स पेयर्स के पैसों का खा के तुम साले इस तरह से करते हो।
तुम्हारा कभी अच्छा नहीं होगा। और भारत सरकार को चाहिए कि हम जैसे टैक्स पेयर्स का पैसा तुम्हारी ये जेएनयू और ए, ए, ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो लगता है ना, सब बंद करे। ये मेरी अपील है। क्यों दे हम? हम पैसा देते हैं सैनिकों के लिए, हम सरकार के लिए पैसा देते हैं, हम अपने देश को मजबूत बनाने के लिए पैसा देते हैं, हम अपने देश में जिहादियों को पालने के लिए, उनके सर, उनके स्लीपर सेल एजेंट को पालने के लिए पैसा नहीं देते। इसी संदेश के साथ मैं अपना अनुरोध करते हुए, ये प्रार्थना करते हुए भारत सरकार से कि कड़े से कड़ा एक्शन ले। जो आज बंद करिए इनकी सिक्योरिटी, वो पहले ही कर देनी चाहिए थी अलगाववादियों की। जय जय हिंद, जय जय भारत, वंदे मातरम, हर हर महादेव।